व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखेंगे क्या Shubhman Gill को favour करती है BCCI और Ruturaj Gaikwad के साथ हो रही नाइंसाफी। भाई ये आजकल चर्चाएं बहुत चल रही है ट्विटर पे भी और हर जगह, तो आज रौनक की वीडियो है, चाहे मैं तो प्लीज सब्सक्राइब वीडियो कर दे लाइक। 1 2 3 गो।
अच्छा, क्या bangladesh के लिए जो इंडियन टीम सिलेक्ट हुई है उसमें भारी घपला किया गया है क्या?
है
क्या बात कर रहे हैं?
नमस्कार, मैं हूं रौनक, Run Tantra देख रहे हैं आप। भारतीय टीम जब भी आती है उस दिन पूरे देश का हैप्पीनेस इंडेक्स नीचे चला जाता है, क्योंकि जो सिलेक्ट हुआ है उसके बारे में बात नहीं होती, जो नहीं सिलेक्ट हुआ है उसके फैन क्लब हल्ला मचाते हैं और फिर चीफ सिलेक्टर अजीत आगरकर को हिचकियां आती हैं कि भाई मुझे कोई इतना क्यों याद कर रहा है।
हाँ, काफी लोग वैसे वैसे हाँ,
वैसे तो अजीत आगरकर ने bangladesh के खिलाफ पहले टेस्ट मैच के लिए 90% सही टीम का सिलेक्शन किया है, लेकिन वो जो 10% गुंजाइश रह गई है इंटरनेट पर, इस वजह से उनको क्रिटिसाइज किया जा रहा है। ऐसे कौन से प्लेयर्स हैं जिनकी सिलेक्शन या फिर नॉन सिलेक्शन से क्रिकेट फैंस खुश नहीं है, आपको इस वीडियो में बताएंगे और आपकी ओपिनियन भी जानना चाहेंगे।
वो ऋतुराज को लेकर
बस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। पहला खिलाड़ी Shubhman Gill. गिल की सिलेक्शन से भारतीय क्रिकेट फैंस इत्तेफाक नहीं रखते। हमने भी अपने कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि किस प्लेयर की सिलेक्शन होनी चाहिए थी और किसकी जगह होनी चाहिए थी, और ज्यादातर कमेंट यही बता रहे थे कि Shubhman Gill को नहीं होना चाहिए, उनकी जगह Ruturaj Gaikwad को मौका मिलना चाहिए था। इसकी एक बड़ी वजह है कि Shubhman Gill ने काफी वक्त से टीम india के लिए अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, जबकि दूसरी तरफ Ruturaj Gaikwad पिछले कुछ समय से बेहतरीन फॉर्म में नजर आए हैं।
कुछ समय से अच्छे फॉर्म में। हाँ,
लोगों का कहना है कि Shubhman Gill 35 के टेस्ट एवरेज पर टीम india में खेल रहे हैं, जबकि 42 से ऊपर का फर्स्ट क्लास एवरेज होने के बावजूद Ruturaj Gaikwad को वेटिंग लिस्ट में डाल दिया गया है। कुछ लोगों ने तो यह भी कह दिया कि जिस तरीके से बाबर आजम घंटे के किंग है, उसी तरीके से Shubhman Gill भी घंटे के प्रिंस है।
अरे भैया ये ज्यादा कर दिया।
असली प्रिंस तो Ruturaj Gaikwad है। यहां तक तो ठीक था। इंटरनेट पर मैंने यह भी पढ़ लिया कि अगर Shubhman Gill भारतीय क्रिकेट का फ्यूचर है तो फ्यूचर काफी डार्क नजर आ रहा है।
ओ भैया ये, ये किसने कर दिया?
ये सब क्या देखना पड़ रहा है?
ये कौन था?
अब आपको क्या लगता है, क्या शुभमन को मौका मिलना सही है क्योंकि BCCI उन पर इन्वेस्ट करना चाह रही है, या फिर Ruturaj Gaikwad के साथ अन्याय हो रहा है? जो भी आपको लगता है कमेंट करके बताना। फिलहाल हम आपको बताते हैं दूसरा खिलाड़ी जिसकी वजह से फैंस नाराज हैं। ये खिलाड़ी हैं ईशान किशन।
कौन है?
किशन के सिलेक्ट न होने पर भी लोग BCCI के अप्रोच पर सवाल उठा रहे हैं और बोल रहे हैं कि अभी तक आप ये कह रहे थे कि ईशान किशन डोमेस्टिक टूर्नामेंट नहीं खेल रहे, जो डोमेस्टिक नहीं खेलेगा उसकी टीम में जगह नहीं बनेगी। ये बोल बोलकर तुमने सभी खिलाड़ियों के जीवन में पुदीना और धनिया एक साथ बो दिया।
<laughs> ये भी ठीक है।
ईशान किशन को इंडियन टीम से बाहर कर दिया, उनका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया, और अब जब ईशान बुची बाबू टूर्नामेंट खेलकर वापस आए हैं, उसमें सेंचुरी लगाकर फॉर्म होने की भी निशानी दे दी, तो उनको ऐसे इग्नोर कर दिया गया जैसे ईएमआई कट जाने के बाद सैलरी हमारे बैंक अकाउंट को इग्नोर कर देती है।
हो अरे भैया बात तो सही है।
बात तो सही है।
टीम में दो विकेट कीपर शामिल है, जिसमें से एक है 21 महीने बाद वापसी कर रहे ऋषभ पंत और दूसरे ईशान किशन से बहुत जूनियर ध्रुव जुरेल, जिन्होंने विकेट के पीछे भले ही अच्छा काम किया हो लेकिन दिलीप ट्रॉफी में बुरी तरह फेल रहे थे वो।
ध्रुव जुरेल
दूसरी तरफ बुच्ची बाबू टूर्नामेंट में ईशान किशन ने सेंचुरी लगाई थी और फिर एक विनिंग नॉक भी खेली थी।
हम्म, विनिंग नॉक भी खेले थे।
अगर इसके बावजूद ईशान किशन को सिलेक्ट नहीं करना था तो इतना बवाल काहे काटा भैया? अजीत आगरकर से पूछता है भारत।
बताओ। हाँ,
कुछ भी।
खिलाड़ी नंबर तीन है यश दयाल।
ये भी ठीक है।
अब बेचारे यश दयाल का तो इसमें कोई कसूर नहीं है कि उनको सिलेक्ट कर लिया गया, क्योंकि वो तो जबरदस्त प्रदर्शन कर ही रहे थे। लेकिन लोगों का अजीत अगरकर से यह पूछना है कि अगर bangladesh सीरीज को बेस बनाकर हम ऑस्ट्रेलिया की टीम बनाने की तैयारी में हैं और ऑस्ट्रेलिया में हमें एक्सपीरियंस्ड गेंदबाज चाहिए, तो लेफ्ट हैंड गेंदबाजी में तो अर्शदीप सिंह और खलील अहमद यश दयाल से आगे थे। इतने सालों से हमको यही बताया जा रहा था कि भारत के दो बेस्ट बाएं हाथ के तेज गेंदबाज पहले अर्शदीप हैं और उसके बाद खलील अहमद हैं, लेकिन अब दोनों को ही ड्रॉप करके यश दयाल को बाएं हाथ का तेज गेंदबाज बनाकर ले जाया जा रहा है।
बाएं हाथ के। क्या बात
लेकिन मेरा मानना यह बेवजह का हल्ला है। यश दयाल ने भी दिलीप ट्रॉफी में वैसा ही परफॉर्म किया जैसा खलील अहमद ने किया और उनकी गेंदबाजी बढ़िया थी।
हम्म, और एक्सपीरियंस तो हासिल कर ही रहा है वो।
बल्कि हमें तो खुश होना चाहिए क्योंकि पिछले साल रिंकू सिंह से पांच छक्के खाकर यश दयाल डिप्रेशन में चले गए थे और एक साल के अंदर अब वो टीम india का हिस्सा है।
कमबैक भी अच्छा किया। हाँ।
मोटिवेशन चाहिए तो यूट्यूबर्स के पास मत जाओ, यश दयाल से जाकर ले आओ।
यस दयाल सही बात है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
ये बहुत सही बोला।
तो ये बताइए आपके हिसाब से टीम india की सिलेक्शन एकदम परफेक्ट है या फिर खलील अहमद, अर्शदीप सिंह, Ruturaj Gaikwad और ईशान किशन का सिलेक्शन हो सकता था? जो भी आपकी ऐश्वर्या माइनस राय है कमेंट करके हमें जरूर बताएं और चैनल भी सब्सक्राइब करके जाएं।
हाँ ठीक है। देखो हमेशा जब भी सिलेक्शन होगा तो लोग होंगे जो कभी भी सेटिस्फाइड हमेशा नहीं होंगे, क्योंकि कुछ फैंस किसी प्लेयर के होते हैं, कुछ किसी प्लेयर्स के होते हैं।
कल मिलते हैं।
फिर हम ही वो होते हैं हम जो कह देते हैं कि यार प्लेयर को पूरा मौका नहीं मिलता। तो Shubhman Gill को अब ऐसा थोड़ी है कि अब अच्छा नहीं कर रहा तो उसको हटा दो, फिर फिर दूसरा अच्छा नहीं कर रहा तो चलो Shubhman Gill को ही वापस ले आते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि सालों से अच्छा नहीं कर रहा वो, कुछ मैचेस से अच्छा नहीं कर रहा, लेकिन अब हाल ही में देखिए जिम्बाब्वे में भी अच्छा करा उसने, तो वो टेक्निकली साउंड प्लेयर भी है, टेस्ट मैच में भी अच्छा करता है, तो वो चीज़ वो भरोसा दिखा के चलती है BCCI. और ऋतुराज भी अच्छा कर रहा है, तो अब ऐसा नहीं है ना कि आ, सभी अच्छा करते हैं तो सबको मौका मिलता रहेगा। वक्त वो होता है और अच्छा टीम मैनेजमेंट वो होता है जो बुरे वक्त में भी टीम को साथ लेके चलता है, प्लेयरों को साथ लेके चलता है कि नहीं भाई हमने तूने अच्छा भी किया हमारे लिए, तो वो चीज़ भी इग्नोर नहीं। जैसे ऋषभ पंत के लेके फ्रॉड फ्रॉड चला दिया था ट्विटर पे, पहली इनिंग में जब जीरो करे थे, दुलीप ट्रॉफी में जब जीरो करे तो फ्रॉड एक्सपोज ये सब कहने लग गए।
हाँ, फिर अच्छा खेला है बीच में हाँ।
फिर कहते हैं बस गाबा में एक पारी से जितवा दिया। तो भाई यार तुम थोड़े से दिमाग से पैदल हो क्या कुछ लोग, वो ये नहीं देखते कि उस बंदे का एवरेज देखो आप, उस बंदे का एवरेज के एल राहुल से भी ज्यादा दिखाया था, स्ट्राइक रेट भी अच्छा दिखाया और उसने कितनी सारी पारियां अच्छी खेली हैं।
हम्म। हाँ।
तो अपने पास क्या हो गया, जितना ज्यादा इंटरनेट मिल गया ना और जितना सहूलियत मिलती है, तो कुछ लोग बस तैयार रहते हैं आज हमने क्रिटिसाइज कर दिया, अगले दिन हम तो मस्ती मस्ती में कह रहे थे, मीम्स थे मीम्स, ट्वीट भी मीम होने लग गई अब यार, सोचने में मजबूर रहती चीजें, वो चीज़ है।
उतना ही हाँ। हाँ।
और देखो चाहे अर्शदीप को खिलाएं चाहे यश दयाल को खिलाएं, खेल सभी रहे हैं कुछ ना कुछ फॉर्मेट, तो एक्सपीरियंस है और मौका मिल, अगर जरूरत पड़ेगी तो अर्शदीप को भी लेके आ जाएंगे, मुझे लगता है खलील को भी लेके आएंगे। लेकिन वो ये है कि ट्राई आउट भी करना चाहते हैं यश दयाल को, मेरे को लगता है ये चीज़ भी है, और वो अच्छा भी कर रहा है। अभी दुलीप ट्रॉफी में भी अच्छा किया उस बंदे ने, तो ओवरऑल टीम सिलेक्शन ठीक है, मतलब ऐसा कुछ ये नहीं कि ओ my God बहुत बुरी टीम हो गई, रोने धोने वाला माहौल नहीं है, ठीक टीम है, सोच समझ के करते हैं वो भी डिसाइड। जब अजीत अगरकर ने वो टीम ली थी वर्ल्ड कप में, तभी तो कई आलोच आलोचक निकल के आए थे, जीती ना india फिर भी।
हाँ।
तो वही चीज़ होती है, कभी जीतेंगे कभी हारेंगे, लेकिन वही वाली बात है, एंड ऑफ the day है तो इंसान ही, सबको खुश नहीं कर सकते ना। मिलते हैं वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर।